Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh Vishwakarma. मैं दोस्तों आज आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि फ्रेंड्स बिहार बोर्ड ने इंटर और मैट्रिक परीक्षा के लिए जारी किया है गाइडलाइन, जो कि दोस्तों बिहार बोर्ड में परीक्षा के लिए इस बार बहुत ही बड़ा बदलाव किया गया है। मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। बिहार बोर्ड ने जारी किया है इंटर और मैट्रिक परीक्षा के लिए गाइडलाइन। और दोस्तों आपका परीक्षा कब से स्टार्ट है इंटर का और मैट्रिक का, और दोस्तों आपको किस प्रकार कॉपी लिखना है और आपको किस प्रकार अपना ओ एम आर सीट भरना है, मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो फ्रेंड्स आप लोग मेरे वीडियो पर बने रहें, उसे पूरा एंड तक वॉच करें, तभी दोस्तों आप लोग को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो फ्रेंड्स आप लोग जल्दी से नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बगल में दिए गए bell icon को भी प्रेस करके उसे ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, क्योंकि दोस्तों आपके चैनल पर ऐसी ही जानकारी सबसे पहले आपको दी जाती है। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप लोग इसमें देख पा रहे हैं, आपका दिया गया है परीक्षा के डेढ़ घंटे बाद आपसे ले ली जाएगी ओ एम आर सीट। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सही सुन पा रहे हैं, आपसे परीक्षा के डेढ़ घंटे बाद आपसे ले ली जाएगी ओ एम आर सीट। अब आइए दोस्तों हम जानते हैं कि आपका परीक्षा के डेढ़ घंटे बाद आपसे ओ एम आर सीट क्यों लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इसमें देख पा रहे हैं, ये बिहार बोर्ड का न्यूज़पेपर है जो कि ये है पटना का, और आपका इसमें दिया गया है इंटर और मैट्रिक की वार्षिक परीक्षा के पहले डेढ़ घंटे के पूर्व ओ एम आर सीट परीक्षार्थियों से ले ली जाएगी। इस कारण बिहार बोर्ड ने सभी परीक्षार्थियों को वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर पहले देने के लिए कहा है। बोर्ड की माने तो पचास फीसदी प्रश्न वस्तुनिष्ठ होंगे और वस्तुनिष्ठ प्रश्न का उत्तर ओ एम आर सीट पर दिया जाएगा। जैसा कि फ्रेंड्स आपका इसमें दिया गया है कि जो आपका ओ एम आर सीट होगा उसको आपको सबसे पहले फिल करना होगा और ओ एम आर सीट पर ही आपको पचास प्रतिशत का क्वेश्चन का आंसर आपको उसी पर देना होगा। जैसा कि फ्रेंड्स आपका जो आपका नेम होगा और फादर्स नेम होगा, मदर्स नेम होगा और आपका रोल नंबर और आप लोग जिस डेट में अपना एग्जाम दे रहे हैं वो सब आपको अपने ओ एम आर सीट पर ही फिल करना होगा। इसके बाद पचास प्रतिशत का क्वेश्चन भी आपको इसी पर हल करना है, जो कि फ्रेंड्स आप लोग इसे सबसे इसे सबसे पहले हल कीजिएगा। इसके बाद आपका डेढ़ घंटे के बाद आपसे ओ एम आर सीट आपसे ले ली जाएगी। इसके बाद ही आप लोग अपना कॉपी में अपना आंसर लिख पाएंगे। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है, इसके बाद सैद्धांतिक प्रश्नों का जवाब उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। बोर्ड के गाइडलाइन के तहत इंटर की परीक्षा तीन से तेरह फरवरी तथा मैट्रिक की परीक्षा सत्रह से चौबीस फरवरी तक होगी। जैसा कि आपका इसमें दिया गया है कि जो सैद्धांतिक प्रश्नों का जवाब होगा वो आपको उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और बोर्ड के गाइडलाइन के तहत इंटर की परीक्षा तीन से तेरह फरवरी के बीच में होगी और मैट्रिक की परीक्षा सत्रह से चौबीस फरवरी के बीच में ली जाएगी। और दोस्तों, सुबह नौ तीस से दोपहर बारह पैंतालीस तक चलने वाली इंटर की परीक्षा पाली की परीक्षा में सुबह ग्यारह बजे ओएमआर सीट वापस ले ली जाएगी। दोपहर बारह पंद्रह तक चलने वाली परीक्षा में दस पैंतालीस बजे ओएमआर सीट ले ली जाएगी और दोपहर एक पैंतालीस से शाम पाँच बजे तक चलने वाली दूसरी पाली की परीक्षा में दोपहर तीन पंद्रह बजे तक, चार तीस बजे तक चलने वाली परीक्षा दोपहर तीन बजे ओएमआर सीट वापस ले ली जाएगी। और सैद्धांतिक परीक्षा के लिए बिहार बोर्ड ने परीक्षार्थियों को और केंद्राधीक्षक व पदाधिकारियों के लिए दिशा निर्देश जारी किया है। बोर्ड की माने तो मैट्रिक व इंटर की परीक्षा का सेंटअप जांच परीक्षा के अनुत्तीर्ण या अनुपस्थित छात्रों का एडमिट कार्ड मान्य नहीं होगा। और सुबह नौ तीस बजे तक पहली पाली की परीक्षा के लिए परीक्षार्थी को नौ बीस तक सेंटर पर प्रवेश कर लेना है। जैसा कि फ्रेंड्स आपका इसमें दिया गया है कि आपका साढ़े नौ बजे से आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट है, तो आपको अपने सेंटर पर आपको नौ बीस यानी नौ बजकर बीस मिनट पर आपको उपस्थित हो जाना है वहाँ पे, ठीक है फ्रेंड्स। और आपका इसमें दिया गया है कि जबकि दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर एक पैंतालीस से शुरू होगी, इसके लिए एक पैंतीस बजे तक परीक्षा भवन में प्रवेश कर लेना है। जैसा कि आपका इसमें दिया गया है कि आपका दू-, दूसरी पाली की परीक्षा एक बजकर पैंतालीस मिनट पर स्टार्ट हो रही है, तो आपको वहाँ पे एक बजकर पैंतीस मिनट पर ही आपको वहाँ पे प्रवेश कर लेना है। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है देर होने पर सेंटर में प्रवेश की अनुमति नहीं मिलेगी। और मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को परीक्षा कक्ष में पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय प्रश्न पत्र, उत्तर पुस्तिका, ओएमआर सीट आदि पढ़ने एवं समझने के लिए दिए जाएंगे। जैसा कि आपका इसमें दिया गया है कि आपको ओएमआर सीट को पढ़ने के लिए और जो आपका एग्जाम पेपर होगा उसे पढ़ने के लिए आपको पंद्रह मिनट का समय आपको दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है ओएमआर सीट पर नाखून का इस्तेमाल भी वर्जित है, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ओएमआर सीट पर आपको नाखून का इस्तेमाल नहीं करना है। और जैसा कि आपका इसमें दिया गया है कि परीक्षा कक्ष में एक दूसरे से मदद लेने या देने, बातचीत करने व किसी प्रकार का कदाचार करते हुए पकड़े जाने पर परीक्षा से निष्कासित कर दिया जाएगा। और उत्तर पुस्तिका व ओएमआर सीट पर वाइटनर, इरेजर, नाखून ब्लेड का इस्तेमाल वर्जित है, अन्यथा रिजल्ट अमान्य कर दिया जाएगा। जूता मोजा पहनने पर भी रोक है। एडमिट कार्ड व पेन के अलावा कुछ भी परीक्षा भवन में नहीं लाना होगा। दिव्यांग परीक्षार्थी को प्रति घंटा 20 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। जैसा कि फ्रेंड्स आपका इसमें दिया गया है कि आप लोग जब अपना ओएमआर सीट और अपना कॉपी लिखेंगे तो आपको उसमें अपना वाइटनर आपको नहीं लगाना है, इरेजर और नाखून ब्लेड का प्रयोग आपको नहीं करना है, नहीं तो आपका रिजल्ट रोक दिया जाएगा, आपका रिजल्ट नहीं आएगा। इसके बाद आपका इसमें दिया गया है जूता मोजा पहनकर आपको अंदर नहीं जाना है, यानी आपको अपने कक्षा में आपको जूता मोजा पहनकर आपको प्रवेश नहीं करना है। इसके बाद आपको अपने एडमिट कार्ड और पेन के अलावा अलावा आपको कक्षा में नहीं जाना है। अगर आप लोग दिव्यांग हैं तो आपको 20 मिनट एक्स्ट्रा आपको दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स उम्मीद है आप लोगों को ये सब जानकारी पता हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। उम्मीद है मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स आप लोग इसे एक लाइक शेयर कमेंट सब कर लें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप लोग नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करके उसे ऑल पर क्लिक कर लें। वीडियो देखने धन्यवाद।